नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू मैं चानल, मेरे नाम शिविन, हम आज इस वीडियो टूटरल में देखेंगे, राइंडक POS बिलिंग सोफ्ट्यूर जो होती है, जो रिटेल बिसनस का बिलिंग सोफ्ट्यूर होती है, उसमें से किस तरीके से SMS जाती है, उसके लिए हमने क्या पहले आपका जो दुकान का नाम होती है, यानि आपका जो शोब का नाम होती है, ये जो शोब का नाम आपने six digit में कमबरस करना पड़ता है, ठीके ना, जो क्यों कि आपका शोब का नाम पे जाती है customer को SMS, जैसा फर एक्सांबल, आपका customer आपसे कोई माल खरीदने के लिए हुआ है सामने खड़ा हुआ है माल खरीदा वो पैशा दे दिया हमने बिल प्रिंट गिया तुरंद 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 वो कस्तमर का मोबैल पर SMS पहुंचा जाती है वो आपका मोबैल नंबर से नहीं है वो आपका API code सा होती है वो एक इंटरनेट SMS होती है उसको बोलते हैं इंटरनेट SMS उसका जो फर एक्साम्बल आपका दुकान मैंने एक नाम मेरा SMS के लिए डाला हुआ है फर एकसम्बल रहेंटक पी ओएस के लिए हमने इस तरीका सा जो नाम लिखा था था पी ओएस पी ओएस पी ओएस देखो यह आप दिखाई देथिये मेरे ख्याल से पी ओएस पी ओएस जो यह जो एने जो सिक्स डिजिट का होती है छे डिजिट यह जो चे डिजिट जो है ना for example मेरा एक customer उसका नाम उसका नाम है ओधानी ओधानी उसका नाम ऐसा लिखता है देखो O-D-H-A-N-I इस तरीके से होती है ओधानी इस तरीके से आपने अपना क्या नाम अपना दुकान का नाम six digit में बनाए गया तो यह जो six digit में जो यही नाम पर आपका customer को SMS पहुंचा जाएंगे ताकि आपका customer को पैचाल लेगा यह SMS कहां से आया आपका आपने एक mobile number से SMS करेंगे ने customer इतना पैचाने का नहीं लेकिन आपका जो for example आपका जो supermarket का नाम डालते है आपका जो textile का नाम डालता है और आपका जो garments का जो भी है mini supermarket जो भी नाम आपने डालता है उसी नाम पर अगर customer का mobile पे SMS पहुंचेंगे तो customer को तुरंद तु गरी क्ली आज का इस फीडियो में डिखा देंगे किस तरीका से एकरता है देखो आप ये video में देख लीजिए देखो ये जो screen में लेकले देखो देखायों देख ली इसमें आप SMS API की कहां से लेता है API की आपको देखो किस तरीका से अबालता है मैंने आपको दिखाँगा जो आपको नीचे दिखर दे यह एक API की है इसमें देखो सबसे लास्ट आपको इतर दिखाई देती यह POS POS यह six digit का जो नाम होती है यह आपको दुकान का नाम है मैंने POS POS करके डाल दे तो POS POS यह जो नाम जो है इसमें यह नाम रखे मोबेल में मैंसेज आ जाएंगे मैं आपको दिखा देंगे किस तरीका से हो समस रहता है यह मैंने कोपी कर ले रहा हूं सी कंट्रोल सी मार दे रहा हूं और अपना जो राइंडग POS बिलिंग सोफियर खोल दिया मैंने उसमें मास्टर अंटरी में यह समस सेटिंग्स में आप जाएं यहां जो देखो आपने व मैंने अपना मोबेल खोल दे रहा हूं मैंने अपना मोबेल खोल दे रहा हूं मैंने अपना मोबेल खोल दे रहा हूं मैंने अपना मोबेल खोलने में टाइम लगता है देखो मैंने अपना मोबेल खोला हुआ है और मैंने एक सेल्स कर रहा हूं देखो आप देख सकता है POS म फ्रेक्सांबल देखो यह मेरा ही नंबर डाला हुआ है आप अपना कस्तमर के नंबर इधर भी टाइप कर सकता है सिधा-सिधा और आपके सबसे कर सकता है नो प्रब्लोम आप कोई भी एक इटम सलेट कर दिया आड़ टिकार्ट कितना दो सु दो रुपय का सामान है जेखो से टालना नैंड़ आपने बालंस देना है तो मैंने अभी सबसे इदर खोल के रखेंगे ताकि आपको जभी समस्फवक rich Spencer के तुnumber को दिख सकता है थे अभी देखो SMMS आय नहीं है सोरी SMS आये नहीं है देखो आने के लिए हम इंतसार करेंगे देखो हम देखो save and print कर रहा हूँ देखो save and print तुरंदीज़ SMS आना चाहिए देखो आगयाजी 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 देखो POS POS करके नाम आगयाजी मैंने उसमें खोल देता हूँ खोल देरो आपको दिखाई देरे मेरे ख्याल से बहुत सारे SMS आपने किया था सबसे नीचे देखो cash sale सबसे नीचे आपको दिखाई थे cash sale thank you 202 जित्रा पाईसा का जो क्याना में उन्होंने पर्चेस किया था उसको invoice number सा आपको आपको SMS में पहुंचाएंगे इस तरीका से very quickly करके आपका customer को SMS पहुंचाएंगे और देखो सबसे उपर POS POS आपने नाम भी देखागो ना कौन सा नाम हमने डाला था POS POS उसी नाम पर SMS पहुंचेगा जी ताकि आप अपना दुकान एक professional तरीका से तो customer के ऐसा feel होंगे यार इतना जबर्दस system लगाया हुआ है ठीक है ठीक है थांक ये फूर वाचिं दिस वीडियो थांक यू बाई बाई